पाठ 22 काल टेंस। देखिए, पढ़िए और समझिए। मैं कल पापा के साथ बाजार से फुटबॉल लाया था। अब मैं अपने भाई के साथ फुटबॉल खेल रहा हूँ, क्योंकि एक महीने के बाद मेरे विद्यालय में फुटबॉल प्रतियोगिता होगी। उपर्युक्त वाक्यों में क्रिया के होने के समय का बोध हो रहा है, जैसे लाया था, खेल रहा हूँ और प्रतियोगिता होगी। ये तीनों क्रियाएँ अलग-अलग समय को दर्शा रही हैं। इनसे क्रिया के समय का पता चल रहा है। इसी को काल कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का पता चलता है, उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं। काल के भेद: भूतकाल पास्ट टेंस, वर्तमान काल प्रेजेंट टेंस, भविष्यत काल फ्यूचर टेंस। भूतकाल यानी पास्ट टेंस। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के बीते समय में होने का बोध हो, उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे, जब मैं कक्षा छः में पढ़ता था, तब मैंने परीक्षा के समय बहुत मेहनत की थी और अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। उपर्युक्त वाक्यों में क्रियाएँ बीते हुए समय में हुई हैं, जैसे पढ़ता था, मेहनत की थी और प्राप्त किया था। ये क्रियाएँ बीते हुए समय में हो चुकी हैं, अतः ये भूतकाल हैं। भूतकाल के छह उपभेद होते हैं। भूतकाल, सामान्य भूत, आसन्न भूत, पूर्ण भूत, अपूर्ण भूत, संदिग्ध भूत, हेतु हेतुमत भूत। क सामान्य भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय में क्रिया के होने का बोध होता है, उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं। जैसे, कमला ने खाना दिया, शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, सोनू ने क्रिकेट खेला। ख आसन्न भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य अभी-अभी समाप्त हुआ है, उसे आसन्न भूतकाल कहते हैं। जैसे, हमने अभी-अभी भोजन किया है, रमेश खेल कर आया है, विद्यालय की घंटी अभी-अभी बजी है। उपर्युक्त वाक्यों में क्रियाएँ भूतकाल में तुरंत हुई हैं, अतः ये आसन्न भूतकाल हैं। ग पूर्ण भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भूतकाल में बहुत पहले संपन्न होने का बोध हो, उसे पूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे, 15 अगस्त सन उन्नीस में भारत आज़ाद हुआ था। शाहजहां ने लाल किला बनवाया था। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। उपर्युक्त वाक्यों में क्रियाएँ भूतकाल में बहुत पहले पूरी हो चुकी हैं, अतः ये पूर्ण भूतकाल हैं।
घ, अपूर्ण भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया भूतकाल में हो रही थी, परंतु यह नहीं पता चलता कि कार्य पूर्ण हुआ या नहीं, उसे अपूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे, रोहन पत्र लिख रहा था, माताजी फ़िल्म देख रही थीं, विमल गीत गा रहा था। उपयुक्त वाक्यों में भूतकाल में क्रिया हो रही है, परंतु पूर्ण होने का पता नहीं चल रहा है, अतः ये अपूर्ण भूतकाल हैं। ड़, संदिग्ध भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भूतकाल में पूर्ण होने में संदेह हो, उसे संदिग्ध भूतकाल कहते हैं। जैसे, कल तो सफ़ाई हुई होगी, कई राजनेता भी आए होंगे, बालक सो गया होगा। उपयुक्त वाक्यों में क्रिया के पूर्ण होने में संदेह का बोध हो रहा है, अतः ये संदिग्ध भूतकाल हैं। च, हेतु हेतुमद भूत। क्रिया के जिस रूप से भूतकाल की क्रिया का होना किसी दूसरी क्रिया पर निर्भर हो, उसे हेतु हेतुमद भूतकाल कहते हैं। जैसे, रमेश अच्छी तरह पढ़ता तो उसे सफलता मिल जाती। यदि बारिश न होती तो मैं अवश्य खेलने जाता। यदि किसान मेहनत करता तो फ़सल अच्छी होती। वर्तमान काल यानी प्रेजेंट टेंस। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के वर्तमान समय यानी चल रहे समय में होने का बोध हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, मेरे घर दादाजी और दादी जी आ रहे हैं, मेरी मम्मी उनके स्वागत की तैयारी कर रही हैं और मैं भी अपनी मम्मी की मदद कर रही हूँ। उपयुक्त वाक्यों में आ रहे हैं, कर रही हैं और कर रही हूँ क्रियाएँ चल रहे समय यानी वर्तमान समय में हो रही हैं, अतः ये वर्तमान काल हैं। वर्तमान काल के मुख्य तीन भेद होते हैं। वर्तमान काल के भेद: सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल, संदिग्ध वर्तमान काल। क, सामान्य वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के वर्तमान काल में करने अथवा होने का बोध होता है, उसे सामान्य वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, माली पौधे लगाता है, चील आकाश में उड़ती है। उपयुक्त वाक्यों में माली और चील कर्ता द्वारा कार्य वर्तमान काल में किया जा रहा है, अतः यहाँ होने वाली क्रिया का काल सामान्य वर्तमान काल है। ख, अपूर्ण वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात होता है कि क्रिया वर्तमान काल में आरंभ होकर अभी जारी है, तो उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, सैनिक सीमा पर पहरा दे रहे हैं, विद्यार्थी पाठ याद कर रहा है। उपयुक्त वाक्यों में क्रिया वर्तमान में हो रही है, परंतु अभी पूर्ण नहीं हुई है, अतः ये अपूर्ण वर्तमान काल हैं।
ग, संदिग्ध वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के वर्तमान काल में होने या करने का संदेह होता है, उसे संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, डब्बू मिठाई खाता होगा, सतीश जन्मदिन मना रहा होगा। उपर्युक्त उदाहरण से वाक्यों में दोनों क्रियाओं के वर्तमान काल में होने का पता चलता है, पर संदेह है कि ये काम इस समय हो भी रहे हैं या नहीं, अतः यहाँ संदिग्ध वर्तमान काल है। तीन, भविष्यत काल यानी फ्यूचर टेंस। क्रिया के जिस रूप से कार्य के आने वाले समय में होने का बोध हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे, मैं गर्मी की छुट्टियों में अपने नाना नानी के घर जाऊंगा, वहां पर मामा मामी के साथ बाजार जाऊंगा और नए नए खिलौने लूंगा, सबके साथ खूब मस्ती करूंगा। उपर्युक्त वाक्यों में क्रिया के आने वाले समय में होने का बोध होता है, जैसे घर जाऊंगा, बाजार जाऊंगा, खिलौने लूंगा और मस्ती करूंगा। अतः ये भविष्यत काल के उदाहरण हैं। भविष्यत काल के दो भेद होते हैं। भविष्यत काल के भेद: सामान्य भविष्यत काल, संभाव्य भविष्यत काल। क, सामान्य भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य का सामान्य रूप से भविष्य में होना पाया जाता है, उसे सामान्य भविष्यत काल कहते हैं। जैसे, स्कूल बस पाँच मिनट बाद आएगी, नर्स अभी दवाई लाएगी। उपर्युक्त वाक्यों में आएगी, लाएगी क्रिया आने वाले समय में होगी, अतः ये सामान्य भविष्यत काल हैं। ख, संभाव्य भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य में होने की संभावना का बोध होता है, उस काल को संभाव्य भविष्यत काल कहते हैं। जैसे, हो सकता है आज मुझे दफ्तर में देर हो जाए, शायद शाम को तुम फिल्म देखने ना जा सको। उपर्युक्त वाक्यों में होने वाली घटनाओं के लिए भविष्य में संदेह प्रकट किया गया है या एक तरह की संभावना व्यक्त हुई है, अतः यहाँ संभाव्य भविष्यत काल है। आओ पाठ दोहराएं। काल कार्य होने के समय का बोध कराता है। काल के भेद भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। भूतकाल क्रिया के बीते समय में होने का ज्ञान कराता है। भूतकाल के भेद सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल, हेतु हेतुमत भूतकाल। वर्तमान काल क्रिया के चल रहे समय में होने का ज्ञान कराता है। वर्तमान काल के भेद सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल, संदिग्ध वर्तमान काल। भविष्यत काल क्रिया के आने वाले समय में होने का ज्ञान कराता है। भविष्यत काल के भेद सामान्य भविष्यत काल, संभाव्य भविष्यत काल।